मेरी गलती बस इतना ही थी कि मैंने हर किसी को खुद से ज़्यादा ज़रूरी समझा। इस बेमिसाल दुनिया में मैंने पराये को भी अपना समझा। तो नमस्कार, आप देख रहे हैं Himanshi News, मैं आपके साथ मिथुन कुमार शर्मा। आज मैं बात करने के लिए आया हूं वही सन ऑफ bihar Manish Kashyap के बारे में। बहुत सारे ऐसा झूठा खबर फैला रहे हैं लोग जिसको आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। कभी-कभी ऐसा खबर मिलता है कि manish kashyap 10 सालों के लिए बाहर नहीं आएंगे। कभी-कभी एक ऐसा खबर मिलता है कि manish kashyap को 10 साल के लिए जेल हो गया, 15 साल के लिए जेल हो गया। manish kashyap पर लगा एनएस से कभी नहीं हटेगा। manish kashyap पर 10 केस और किया गया है। तमिलनाडु से manish kashyap को बहुत मतलब दिक्कत में जेल में रखा जा रहा है। तो आपको इस वीडियो में मैं बता दूंगा कि क्या सही है और क्या गलत है। आपको पता होना चाहिए कि Himanshi News कभी भी गलत खबर नहीं चलाती है। लेट से मैं आता हूं लेकिन सही एवं उचित सटीक आंसर लेकर आता हूं, उसका उत्तर लेकर आता हूं। तो आप इस वीडियो में बने रहिए, आगे मैं आपको आरंभ करता हूं। कुछ दिनों से लगातार खबर चल रही है कि manish kashyap bihar आ रहे हैं। कुछ दिनों से लगातार खबर ये भी चल रही है कि manish kashyap सब दिनों के लिए bihar आ रहे हैं। तो इसमें कुछ सच्चाई भी है और इसमें कुछ झूठ भी है। सच्चाई ये है कि वाकई में manish kashyap bihar आ रहे हैं। जी हाँ, 2 से 4 दिनों के अंदर में manish kashyap bihar के betia कोर्ट में आ रहे हैं। क्यों आ रहे हैं ये भी जान लीजिए। manish kashyap के ऊपर एक FIR हुई थी जो कि 2021 में हुई थी। FIR नंबर हम के सहित मैं आपको बताने का कोशिश कर रहा हूं, यानी कि केस नंबर है दो सौ तिरानवे अब्लिक इक्कीस, यानी कि केस नंबर है 293 जो कि 2021 में उन पर FIR दर्ज कराया, कराया गया था। FIR दर्ज कराने में उन पर आरोप लगाई गई थी, सच्चाई नहीं है फिर भी आरोप लगाई गई थी कि आरोप क्या लगाए गए थे पता है? manish kashyap ने मुझसे 5 लाख रुपया रंगदारी मांगा है और बंदूक लहराते हुए यानी कि पिस्टल लहराते हुए मुझे तरह तरह का धमकी दिया गया है। आखिर केस करने वाले कौन हैं? तो केस करने वाले भारतीय जनता पार्टी के वर्तमान विधायक betia के उमाकांत सिंह जी हैं। जी हाँ, भारतीय जनता पार्टी के वर्तमान विधायक उमाकांत सिंह जी आरोप लगाते हैं कि manish kashyap चुनाव प्रचार के दौरान, यानी कि आपको बता दें कि manish kashyap भी 2021 में या 2020 में एक चुनाव लड़े थे जो विधानसभा का विधायकी का था। जी हाँ, manish kashyap निर्दलीय चुनाव लड़ रहे थे और उमाकांत सिंह जी भारतीय जनता पार्टी से टिकट लेकर चुनाव लड़ रहे थे। वही टिकट वोट मांगने के दौरान एक मतलब समर्थकों के द्वारा बहस होती है, न कि manish kashyap से और न कि उमाकांत सिंह जी से बहस होती है। दोनों के समर्थक के द्वारा एक बहस होती है। उस बहस में वोट के कारण होता है कि मेरा ये क्षेत्र है, मेरा ये क्षेत्र है, मेरा यहाँ से वोट ज़्यादा आ रहा है, मेरा यहाँ से वोट जा रहा है। ये लाजमी है, कोई भी अपना मतलब बात रखते हैं एक विपक्षी के सामने कि मुझे इतना वोट से जीत मिल रही है, तो वो सामने वाले बोलते हैं कि नहीं नहीं मुझे इतना वोट से जीत मिल रही है। हालांकि ये सच्चाई है, पंचायत चुनाव से लेके मुख्यमंत्री के चुनाव तक ये कहा जाता है। तो उसी में मतलब एक बहस होती है, बहस में मतलब उमाकांत सिंह जी के तरफ से यानी भारत भारतीय जनता पार्टी के विधायक उमाकांत सिंह जी मतलब एक आरोप लगाते हैं कि manish kashyap ने मुझे पाँच लाख का रंगदारी मांगा और बंदूक पिस्टल लहराते हुए मुझे तरह तरह के धमकी दिया। वही केस है जिसका सुनवाई होने वाली है। वही सुनवाई में manish kashyap को bihar लाया जा रहा है। इस सुनवाई में जैसे ही कोर्ट में पेश होगा, इसका सुनवाई होगी, फिर से manish kashyap को तमिलनाडु जेल में रख दिया जाएगा। सिर्फ ये इसीलिए manish kashyap आ रहे हैं कि इस केस का सुनवाई होने वाला है बेतिया कोर्ट में, और बेतिया कोर्ट में manish kashyap का पेशी है, इसलिए bihar आ रहे हैं। जो भी झूठा खबर फैला रहे हैं उसको आप लोग न्यूज़ न देखें, ये सच्चाई खबर है, इसलिए इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और उन व्यक्तियों तक पहुंचाने का प्रयास करें जो manish kashyap के आस में है कि वाकई में manish kashyap छूट के bihar आ रहे हैं। तो बिल्कुल ये गलत न्यूज़ है। manish kashyap सिर्फ बेतिया कोर्ट में जो उन्नीस सौ, ए, दो, दो हज़ार इक्कीस में जो उन पर FIR हुई थी, जिसका केस नंबर है एक सौ तिरानवे अब्लिक इक्कीस, वही की सुनवाई के लिए बेतिया कोर्ट में आ रहे हैं। बस पेश होगा और वो चले जाएंगे। लेकिन ये सही खबर है कि मतलब जब bihar में आएंगे, सबसे खुशी खबर ये है कि manish kashyap bihar आ रहे हैं। जी हाँ, ये सबसे अच्छी खबर है कि manish kashyap bihar के धरती पर सन ऑफ bihar का आगमन होने जा रहा है, लेकिन फिर भी कुछ क्षण के लिए होने जा रहा है, ये भी सच्चाई है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग शेयर करें, एक सब्सक्राइब करें और सही न्यूज़ को देखने का प्रयास करें। लास्ट में एक ही शब्द बोलना चाहेंगे, जय हिंद, जय भारत, जय bihar.